तो 16 दिसंबर को चौथे चरण का मतदान होना है। धनबाद जिले के छह विधानसभा क्षेत्रों में भी चुनाव होने हैं। चुनाव को लेकर जिला प्रशासन ने भी अपनी पूरी तैयारी कर ली है। धनबाद उपायुक्त अमित कुमार से बातचीत की सहयोगी प्रभात कुमार ने।
मैं धनबाद के डीसी अमित कुमार जी के पास 16 तारीख को मतदान होना है, उसको लेकर क्या तैयारी की गई है, हम उन्हीं से सीधा जुड़ते हैं। सर, पहले तो आपका News11 में स्वागत है। 16 तारीख को जो मतदान होना है उसको लेकर क्या प्रशासन ने तैयारी करके रखी है?
धनबाद जिले में सभी छह विधानसभा सीटों के लिए 16 दिसंबर को मतदान होना है और मतदान का समय सात बजे से पाँच बजे तक निर्धारित है। सिर्फ टुंडी विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत सात बजे से मतदान शुरू होकर के तीन बजे अपराह्न तक जो है वो होगा। मेरी अपील होगी सभी धनबाद वासियों से कि वो अपने संवैधानिक अधिकार, मताधिकार का प्रयोग निश्चित रूप से करें और इसके लिए जिला प्रशासन ने जो है वो समुचित तैयारियां की हैं। जहां तक हम सुरक्षा की बात करें तो पर्याप्त सुरक्षा बल जो है वो प्रतिनियुक्त किए जाएंगे, जिससे भयमुक्त वातावरण में जो है वो चुनाव कार्य जो है वो हो सके। अगर हम तैयारियों की बात करें तो जिला प्रशासन जो है वो पूरी तरह से तैयार है। जितने भी मतदान केंद्र हैं तेईस सौ अठहत्तर, वहाँ पर जो आवश्यक बुनियादी सुविधाएं हैं वो उपलब्ध कराई जाएंगी। साथ ही साथ नए प्रयोग भी इस बार जो है वो ऑनरेबल कमीशन के निर्देशानुसार जो है वो धनबाद जिले में हो रहा है, जिसमें झरिया विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत बूथ ऐप जो है वो के माध्यम से चुनाव जो है वो किया जाना है। तो हमें पूरी उम्मीद है कि इस बार न सिर्फ ग्रामीण मतदाता बल्कि शहरी मतदाता भी बढ़ चढ़ कर जो है वो भाग लेंगे और इस लोकतंत्र के महात्योहार को सफल बनाएंगे।
तो ये थे धनबाद के डीसी अमित कुमार जी ने, जिन्होंने कहा कि मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए लोगों में काफ़ी जागरूकता फैलाई जा रही है, किया जा रहा है। News11 Bharat भी आपसे अपील करता है कि आप घर से निकले, पहले मतदान करें, उसके बाद जलपान करें। रही बात मतदान के दिन के लिए, पूरे सुरक्षित है पूरा धनबाद, आप निकले घर से मतदान करें, इसकी जिम्मेवारी उपायुक्त ने खुद ली है कि किसी तरह का कोई व्यवधान यहाँ नहीं पैदा होगा। सहयोगी अनवर के साथ प्रभात, News11 Bharat, धनबाद।